हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity to community में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि आपको किस STOCKS में INTRADAY TRADING करना चाहिए। मैक्सिमम लोग INTRADAY TRADING तो करते हैं, लेकिन वो स्टॉक सिलेक्शन सही तरीके से नहीं कर पाते हैं। अगर आप गलत STOCKS में INTRADAY TRADING करोगे तो वहाँ पे प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी ऐसे ही आपका डिक्रीज हो जाएगा। तो INTRADAY के लिए सही स्टॉक सिलेक्शन भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप सही स्टॉक सिलेक्शन करते हैं तो 20 टू 30% काम आपका पहले ही हो जाता है, फिर आप सही जगह पे मार्केट के मोमेंटम को आइडेंटिफाई करके वहाँ से प्रॉफिट बना सकते हैं। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे हम INTRADAY TRADING के लिए अपने लिए परफेक्ट STOCKS फाइंड कर सकते हैं और कोई STOCKS ऐसा नहीं है कि जिसमें आप डेली INTRADAY TRADING कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में सीखते हैं कि कैसे हम अपने लिए बेहतरीन INTRADAY TRADING के लिए STOCKS फाइंड करेंगे। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका आईआरसीटीसी अक्टूबर फ्यूचर वाला चार्ट है और इसको भी हमने आज INTRADAY TRADING के लिए सिलेक्ट किया और यहाँ पे हमें ब्रेकआउट भी देखने को मिला है। लेकिन अगर आप मैनुअली ब्रेकआउट STOCKS फाइंड करने जाओगे तो जब तक आप ब्रेकआउट STOCKS फाइंड करोगे तब तक वहाँ का पूरा काम हो चुका होगा। तो कैसे इसको हमने ब्रेकआउट से पहले आइडेंटिफाई किया वो हमें यहाँ पे देखना है। इसके साथ साथ यहाँ पे हमने अपोलो टायर को भी आज के डेट के अकॉर्डिंग INTRADAY TRADING के लिए फाइंड किया है। तो चलिए इसको सीखते हैं और इसका इंप्लीमेंटेशन आप कहीं पे भी कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, Dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे आना पड़ेगा। यहाँ पे एक बेहतरीन फीचर दिया गया है कि हमें ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे हमें लाइव मार्केट में दिखा देता है। तो सबसे पहले हमें जाना है और फ्यूचर्स पे क्लिक करना है और टॉप 100 यहाँ पे हमें सिलेक्ट करना है एफ एन ओ वाला, और उसके बाद हमें ओपन इंटरेस्ट पे क्लिक करना है, यानी सबसे ज़्यादा जो ओपन इंटरेस्ट का चेंज कौन से STOCKS में हुआ है वो हमें यहाँ पे सिलेक्ट करना है और जो भी लिस्ट में टॉप पे है उनमें से हमें टॉप 2 को सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे टॉप 2 अभी भी आपका दिख रहा है आईआरसीटीसी और अपोलो टायर्स, जिसमें हमने INTRADAY ट्रेड किया है और हमने सही टाइम पे एंट्री लेते हुए पोजीशंस यहाँ पे बना लिया और अभी भी ये आपको टॉप 2 में ही दिख रहा है। तो ये दो STOCKS हमारे INTRADAY TRADING के लिए सबसे बेहतरीन होगा। क्यों होगा? क्योंकि आज यहाँ पे सबसे ज़्यादा लोगों ने एंट्री किया है और हमें यहाँ पे एक मोमेंटम देखने को मिलेगा और मोमेंटम किस तरफ होगा वो भी हम फाइंड करेंगे। जिस भी तरफ मोमेंटम हो उसके डायरेक्शन को हम आइडेंटिफाई करके यहाँ पे अगर हम ट्रेड इनिशिएट करते हैं तो आसानी से हम प्रॉफिट बना सकते हैं, क्योंकि INTRADAY में हमें मोमेंटम चाहिए। अगर कोई STOCKS आपने INTRADAY TRADING के लिए सिलेक्ट किया है, आज उसमें मोमेंटम नहीं आया, रेंज बाउंड मूव दिखाया, तो चाहे आप ऑप्शंस में ट्रेड करो, फ्यूचर्स में ट्रेड करो, कहीं भी ट्रेड करो, आपको प्रॉफिट मिलने वाला नहीं है। अल्टीमेटली आपको नुकसान ही उठाना पड़ेगा। इसलिए हम मोमेंटम STOCKS को फाइंड करना ज़्यादा प्रेफर करेंगे और मोमेंटम STOCKS जो ओपन इंटरेस्ट जिसमें ज़्यादा हो उससे बेहतरीन हमें और कोई मिल नहीं सकता है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम आईआरसीटीसी के ऊपर बात कर लेते हैं।
तो यहाँ पे हमने आईआरसीटीसी के चार्ट पे आए और हमने इनिशियल में ही मार्केट ओपन होते ही फाइंड कर लिया और देखिए आईआरसीटीसी आपका ओपन हुआ रेड कैंडल के साथ। तो हमने देखा कि यहाँ पे हर्डल कौन सा, प्रीवियस डे का जो हाईएस्ट पॉइंट है वो आपका किस लेवल पे है, वो आपका लगभग 735 के आसपास हम ले लेते हैं, यानी 735 इसके लिए एक इमीडिएट हर्डल या फिर बोल सकते हैं कि रेजिस्टेंस के रूप में काम कर रहा है। अब अगर प्राइस इसके ऊपर निकलता है या फिर इसके करीब आता है और यहाँ पे अगर हमें बायर्स एंट्री करते हुए दिखते हैं तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाय साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। अब जब प्राइस रेजिस्टेंस लेवल के करीब आया, यहाँ पे ये ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन कर रहा है और रेजिस्टेंस लेवल के करीब ही आपका मूव करता हुआ दिख रहा है, तो हमें देखना है कि यहाँ पे बायर्स एंट्री कर रहे हैं या फिर सेलर्स एंट्री कर रहे हैं। और अगर बायर्स एंट्री कर रहे हैं तो क्या वो बाई कर रहे हैं या फिर सेल कर रहे हैं, ये हमें कहाँ से पता चलेगा, ये भी हमें पता चलेगा धन के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में जो एक यूनिक फीचर दिए गए उसके जरिए हम पता कर सकते हैं, देख सकते हैं। यहाँ पे आपको रियल टाइम में डेटा बताया जा रहा है कि यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप हो रहा है या फिर शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है। तो अगर आपका ट्रेडिंग और Demat account धन में है तो ये डेटा आप आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। आप फ्यूचर पे जाके आप ये डेटा देख सकते हैं और इसके ऊपर हमने मल्टीपल वीडियोस भी बनाए हैं। अब हमें इसका इस्तेमाल ट्रेडिंग में कैसे करना वो यहाँ पे हमें देखना है। और एक और चीज़, अगर आपका ट्रेडिंग अकाउंट धन में नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, उस लिंक पे क्लिक करके आप अपना ट्रेडिंग और Demat account धन में ओपन कर सकते हैं और आपका फ्री में ट्रेडिंग और Demat account ओपन हो जाता है। मतलब फ्री में ये सारा डेटा का आपको एक्सेस मिल जाएगा। और open interest, change in open interest और ओपन इंटरेस्ट का बिल्डअप, ये तीन बहुत ही क्रूशियल डेटा है। विदाउट इसके अगर आप INTRADAY TRADING करते हैं तो वहाँ से प्रॉफिट मिलने के चांसेस कम होते हैं, क्योंकि इसके बेसिस पे हम मोमेंटम STOCKS को फाइंड कर सकते हैं, ब्रेकआउट STOCKS को सही टाइम पे ब्रेकआउट से पहले और मोमेंटम STOCKS को मोमेंटम पकड़ने से पहले हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने पहला 15 मिनट में क्या देखा कि लॉन्ग बिल्डअप हमें देखने को मिल रहा है। लॉन्ग बिल्डअप का मतलब है कि यहाँ पे बायर्स हैं और बायर्स आपके बाय कर रहे हैं। कई बार होते हैं कि बायर्स होते हैं लेकिन वो क्या करते हैं, वो प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर देते हैं। तो बायर्स यहाँ पे बाय कर रहे हैं, हमें बायर्स को फाइंड करना था और हमें यहाँ पे मिलता हुआ दिख गया। तो जैसे ही प्राइस आपका क्या करेगा, 735 के लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, तो यहाँ पे हम 736 के करीब लिमिट ऑर्डर अपना डाल देते हैं। इसके करीब जैसे ही आएगा हम यहाँ पे बाय साइड की तरफ एंट्री ले लेंगे। और देखिए प्राइस आपका यहाँ पे अगला कैंडल आपका गैप के साथ ओपन हुआ है और ये जो कैंडल आपका ओपन हुआ है वही इसका लोएस्ट पॉइंट भी, मतलब यहाँ पे हमें दिख गया ओपन होते ही यहाँ पे बायर्स का दबदबा है। तो यहाँ पे हमने 736 के करीब एंट्री तो ले लिया। अब हमें प्रॉफिट बुकिंग कहाँ पे करना, उसके लिए हम डेटा पे आएंगे। लेकिन उससे पहले हमने क्या देखा कि अगले ही मिनट में आपका प्राइस कहाँ पे पहुंच गया, 745 के करीब पहुंच गया, यानी ये आपका स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है। फिर यहाँ से प्राइस आपका नीचे जाने लग गया, यानी रेड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ। फिर हम आते हैं ओआई बिल्डअप पे, देखते हैं कि यहाँ पे क्या कुछ हो रहा है। ओआई बिल्डअप पे आए तो यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है कि शॉर्ट बिल्डअप हो रहा है।
और शॉर्ट बिल्डअप में आपका फ्रेश एडिशन भी हुआ है अच्छा खासा। तो यहाँ पे हम चार्ट के बेसिस पे कुछ ट्रेडिंग डिसीजंस लेना चाहेंगे, एग्जिट करना है कि नहीं करना है। तो यहाँ पे हमने देखा कि अच्छा खासा रेड कैंडल का फॉर्मेशन हो रहा है, तो मेरा जो ट्रेड है वो अभी प्रॉफिट में है। तो यहाँ पे हम एक काम करेंगे, अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करके इस कैंडल के लोएस्ट पॉइंट पे ले आएंगे। अगर प्राइस यहाँ से नीचे आता है तो मेरा ज़्यादा नुकसान ना हो। और लगभग बाइंग प्राइस के आसपास ही हमने क्या किया, अपना ट्रेलिंग एसएल लगा दिया, यानी एक दो पॉइंट नीचे, यानी हमें ज़्यादा नुकसान ना उठाना पड़े। फिर दो रेड कैंडल के बाद आपका एक ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन किया, काफ़ी हद तक आप इसको पियर्सिंग कैंडलस्टिक पैटर्न भी बोल सकते हैं। उसके बाद वापस से आपका ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है। तो यहाँ पे फिर से हम ओआई बिल्डअप पे देखेंगे कि क्या कुछ चेंजेस हो रहा। ओआई बिल्डअप पे देखें तो वापस से क्या स्टार्ट हो गया, लॉन्ग बिल्डअप स्टार्ट हो गया। मतलब ये जो शॉर्ट बिल्डअप हुआ था ये ब्लफ करने के लिए था, जिनको मार्केट में डर लग रहा था उनको यहाँ पे एग्जिट करवाने के लिए था। तो जो लोग एग्जिट कर लिए होंगे वो प्रॉफिट अपॉर्चुनिटी मिस कर दिए होंगे, और जो लोग मार्केट में बने रहे होंगे उनको यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट जरूर मिला होगा, उनको यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट जरूर मिला होगा। और इसके साथ साथ यहाँ पे आपको एक और चीज़ ध्यान देना है कि जो ओपन इंटरेस्ट आपका है वो ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है या नहीं बना हुआ है, ये भी आपको टाइम टू टाइम चेक करते रहना है, क्योंकि अगर यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट डिक्रीज होता है तो इसका इम्पैक्ट हमें देखने को मिल सकता है। इसलिए हमें ये डेटा को भी बार-बार चेक करते रहना होगा। और इन सारे डेटा के बेसिस पे हम यहाँ पे देखिए कि प्राइस आपका ऊपर चला गया और 750 के करीब प्राइस गया। इसके बाद थोड़ा सा बायर्स में स्ट्रेंथ की कमी हमें देखने को मिल रहा है। और ये जो काम हो रहा है ये किसके आसपास हो रहा है, यहाँ पे अगर हम टाइमिंग देखें तो लगभग आपका 10 बजे के आसपास, यानी 10, आ, आपका ये रेड कैंडल जो फॉर्म हुआ 10:10 के करीब फॉर्म हुआ। तो वापस से हम ओआई बिल्डअप पे देखना चाहेंगे और ओआई बिल्डअप पे अगर हम 10 एम के आसपास देख रहे हैं, 10:10 के करीब देख रहे हैं, तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, लॉन्ग अनवाइंडिंग हो रहा है। लॉन्ग अनवाइंडिंग हमें क्या इंडिकेट करा, हमें इंडिकेट करा प्रॉफिट बुकिंग का, यानी जिन लोगों ने यहाँ पे बाई किया था वो यहाँ पे सेल करके मार्केट से बाहर निकल रहे हैं। तो हम भी इसी लेवल के आसपास क्या करेंगे, मार्केट से बाहर निकलने की कोशिश करेंगे। तो हमने जो यहाँ पे बाई साइड की तरफ एंट्री लिया था 736 के करीब एंट्री लिया था और ऑल द वे प्राइस यहाँ पे आपका 750 के करीब आ गया, यानी यहाँ पे हमें लगभग 14 पॉइंट का प्रॉफिट मिला। 14 पॉइंट that means हमें 2% का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिखा। तो इसके बेसिस पे अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो यहाँ पे आपको ऑप्शंस में भी लगभग आसानी से 7 टू 8 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाता है। तो इसके बेसिस पे चाहे आप INTRADAY TRADING करो या फिर इंट्राडे फ्यूचर्स या फिर ऑप्शंस कहीं भी ट्रेड करो, आपको यहाँ पे आसानी से अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, अपने लिए बेहतरीन इंट्राडे STOCKS का सिलेक्शन कर सकते हैं और इन सारे STOCKS में हमें INTRADAY TRADING करना चाहिए जहां पे ओआई बिल्डअप ज़्यादा देखने को मिल रहा है, जहां पे ओआई चेंज हमें ज़्यादा देखने को मिल रहा है। हम ओवरऑल ओआई पे फोकस नहीं करेंगे, ओआई चेंज के ऊपर हमें फोकस करना है, ये भी पॉइंट ध्यान रखना है। बहुत सारे लोग ओआई पे देखने लगते हैं कहाँ पे ओआई सबसे ज़्यादा, ओआई नहीं, ओआई चेंज पे आपको फोकस करना। आज के दिन सबसे ज़्यादा ओआई चेंज कौन से STOCKS में हुआ है, इसके ऊपर आपको फोकस करना और ये हमें बताएगा कि आज के दिन कौन से STOCKS में हमें INTRADAY TRADING करना है। तो यहाँ पे हमने एक STOCKS को देख लिया, अब हम दूसरे STOCKS पे आते हैं, वो है हमारा अपोलो टायर। अब हमने यहाँ पे क्या देखा, Apollo tyre gap up open हुआ है और इसके साथ वहाँ पे हमें ओपन इंटरेस्ट में बिल्डअप भी देखने को मिल रहा है, ओपन इंटरेस्ट में अच्छा खासा चेंज भी देखने को मिल रहा है, पॉजिटिव चेंज हुआ है। इसके साथ साथ ये क्या फॉर्म किया, open equal to low criteria को फॉर्म किया, यानी जिस प्राइस पे ओपन हुआ वही इसका लोएस्ट पॉइंट है। तो जब भी open equal to low criteria fulfil होता है, हम क्या करते हैं, पहला कैंडल क्लोज होने के बाद अगला कैंडल के करीब ही हम क्या करेंगे, डायरेक्ट एंट्री लेंगे। ये जो लोएस्ट पॉइंट होगा ये हमारे लिए एसएल के रूप में काम करता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पे हम जो बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे वो एंट्री लेंगे 920 के आसपास। तो यहाँ पे हम 920 के आसपास देखते हैं कि यहाँ पे क्या कुछ हुआ, ओआई बिल्डअप है या नहीं है। 920 के आसपास देखते हैं कि न्यूट्रल है। चलिए न्यूट्रल है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, एटलीस्ट निगेटिव तो नहीं है। तो इसको हम स्लाइटली पॉजिटिव वे में ट्वीट करेंगे और उसके बाद यहाँ पे हम ट्रेड में बने रहेंगे। और उसके बाद यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ जा रहा है। तो आगे हम थोड़ा और ओआई बिल्डअप को देखना चाहेंगे और जैसे ही 15 मिनट बाद क्या हुआ, यहाँ पे लॉन्ग बिल्डअप बनना स्टार्ट हो गया है। मतलब हमने जो ट्रेड लिया था वो सही टाइम पे ट्रेड लिया था। और जब लोग नोटिस करेंगे, लोगों के पास नोटिस में कब जाएगा, ये 9:30 के करीब जाएगा या फिर इसके बाद जाएगा, और हमने इससे पहले एंट्री ले ली। यानी जब लोग एंट्री लेने के बारे में सोच रहे होंगे उस टाइम पे हम क्या सोच रहे होंगे कि प्रॉफिट बुक करें या ना करें, यानी हम लोगों से आगे चल रहे हैं। और यही चीज़ आपको मार्केट में लंबे समय तक सर्वाइव करने में हेल्प करेगा और प्रॉफिट बनाने में हेल्प करेगा। साथ ही साथ मैंने आपको ये भी बताया था कि टाइम टू टाइम आपको कहाँ पे देखना है कि ओआई पे देखना है कि ओआई में ड्रास्टिकली कोई निगेटिव चेंज तो नहीं आया, वो भी आपको टाइम टू टाइम चेक करते रहना। और आज के दिन के देखिए अभी तक आपका ये दोनों STOCKS में सबसे हाईएस्ट ओआई देखने को मिल रहा है। तो वापस से हम इसके चार्ट पे आना चाहेंगे और प्राइस आपका कंटिन्यूसली ऊपर साइड की तरफ जा रहा है और यहाँ पे आने के बाद बायर्स में थोड़ा सा स्ट्रेंथ की कमी देखने को मिल रहा है और प्राइस आपका रुकता हुआ दिख रहा है। तो ये दो रेड कैंडल फॉर्म होने के बाद यहाँ पे हम देखेंगे कि क्या कुछ ओआई बिल्डअप में चेंज हुआ 1025 के करीब। तो यहाँ पे अगर हम ओआई बिल्डअप के बारे में बात करें तो आप देख सकते हैं 1025 दैट मीन्स टू 1016 से 13 के बीच में हम देखेंगे कि यहाँ पे लॉन्ग अनवाइंडिंग हो रहा, मतलब क्या हो रहा, काफी हद तक जिन लोगों ने बाई किया था वो यहाँ पे प्रॉफिट बुक करके मार्केट से निकल रहे हैं क्योंकि वो सफिशिएंट अमाउंट का प्रॉफिट ऑलरेडी बना चुके हैं। तो यहाँ पे हम भी क्या करेंगे, हम भी इस लेवल के आसपास प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट कर देंगे क्योंकि इसके बाद प्राइस हो सकता है वापस से ऊपर जाएगा, लेकिन ये आपका डिस्ट्रीब्यूशन फेज भी हो सकता है जहाँ पे सेलर्स मार्केट में एंट्री करते हुए दिख रहे हैं। और हमने यहाँ पे जो बाई साइड की तरफ एंट्री लिया था वो हम इस पॉइंट पे लिया था लगभग 285 के करीब।
यानी 285 पे यहाँ पे हमने मार्केट में एंट्री किया था। और ऑल द वे हम यहाँ पे जो प्रॉफिट बुक कर रहे हैं इस लेवल के आसपास कर रहे हैं, यानी 291 के करीब प्रॉफिट बुक कर रहे हैं। यानी हमें यहाँ पे कितने पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा, सिक्स पॉइंट के करीब हमें आसानी से प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा। और सिक्स पॉइंट का मतलब है कि यहाँ पे हम मोर देन टू परसेंट से ज़्यादा का प्रॉफिट हम यहाँ पे बना रहे हैं। तो इस तरीके से आप ऑप्शंस में भी ट्रेड कर सकते हैं, at the money call options buy करके, या फिर एट द मनी के आसपास जो भी होगा वो कॉल ऑप्शंस बाई करके ऑप्शंस में भी प्रॉफिट बनाया जा सकता है। तो इस तरीके से आप INTRADAY TRADING करेंगे तो आपको प्रॉफिट मिलेगा। और इस तरीके से आपको INTRADAY के लिए STOCKS का सिलेक्शन करना बेस्ड ऑन डेटा, और INTRADAY TRADING में डेटा का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा होता है। और आपको Dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म बताइए कि काफ़ी एडवांस फीचर के डेटा आपको अवेलेबल हो जाते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम इस तरह के वीडियो आगे भी अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।